वर्दवान सिधासल का नजर पकेवा प्राधान मंत्री नरेंदर मोदिंग का अविवासनों परे अभी आज मैं वंदन करता हूँ साथियों एज प्रिसाइडिंग अफिसर यू हवेग की रोल इन अवर डेमोक्रेसी आप सभी पिठासिन अधिकारी कानून निर्माता के रूप में सम्विधान और देश के सामान्य मानवी को जोडने वाली एक बहुत एहम कड़ी है विधायक होने के साथ साथ आप सदन के स्पीकर भी हैं ऐसे में हमारे सम्विधान की तीनों महत्वन अंगव विधायका, कारेपालिका और नयाईपालिका के बीच बहतर सामन्जस स्थापित करने में आप बहुत बड़ी भूमी का आदा कर सकते हैं आपने अपने सम्विधान में इस पर काफी चर्चा भी की है सम्विधान की रक्षा में नयाईपालिका की अपनी भूमी का होती है लेकिन स्पीकर लौ मेकिंग बॉडी का फेस होता है इसलिए स्पीकर एक तरह से सम्विधान के सुरक्षा के कवच का पहला प्रहरी भी है साथियों सम्विधान के तीनों अंगों की भूमी का से लेकर मरियाता तक सब कुछ सम्विधान में ही बरनित है सत्तर के दसक में हमने देखा था कि कैसे सेप्रेशन और पावर की मरियाता को भंग करने की कोशिच हुई थी लेकिन इसका जवाब भी देश को सम्विधान से ही मिला बड़कि इमर्जन्सी के उस दौर के बाद चेक्स और बैलेंस का सिस्टिम मजबुत से मजबुत होता गया विधाई का कारेपाली का और न्याएपाली का तीनों ही उस कालखन से बहुत कुछ सिक कर आगे बड़े आज भी वो सीख उतनी ही प्रासंगीक है बिते छे साथ सालों में विधाई का कारेपाली का और नाईपाली का में सामेंजस को और बहतर करने का प्रयास उबा है साथियों इस तरह के प्रयासों का सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है जनता के विश्वास पर कठीन से कठीन समय में भी जनता की आस्था इन तीन अंगों पर बनी रहती है ये हमने इतन दिनों इस वैस्विक महामारी के समय भी बक्खुबी देखा है भारत की एक सो तीस करोड से जादा जनता ने जिस परिपक्वता का परिचे दिया है उसकी एक बड़ी वज़ा है सभी भारतियों का सम्विधान के तीनों अंगों पर पुर्ण विश्वास है इस विश्वास को बढ़ाईने के लिए निरंतर काम भी हुआ है महामारी के इस समय में देश की संसद्ने राष्ट हिच से जुड़े कानूनों के लिए आत्म निर्भर भारत के लिए महत्वकून कानूनों के लिए जो तत्परता और प्रतिवतता दिखाई है वह भी अबूत्पुर्वा है इस दोरान संसद्न के दोनों सद्नों में तो ऐस समय से ज़्यादा काम हुआ है संसद्नों ने अपने वेतन में भी कटोती करके अपनी प्रतिवतता जताई है अनेक राज्यों के विदायकों ने भी अपने वेतन का कुचाउंस देकर करोना के खिलाब लड़ाई में अपना सहयोग दिया है I want to appreciate all these efforts In the COVID times these steps play a leading role in boosting public confidence साथियों करोना के इस समय में हमारी चुनाव प्रणाली की मजबुती भी दुनिया ने देखी है इतने बड़े स्तर पर चुना होना समय पर परनाम आना सुचारू रुप से नई सरकार का बनना ये इतना भी आसान नहीं है हमें हमारे समिधान से जो ताकत मिली है वो ऐसे हर मुश्किल कारियों को आसान बढाती है हमारा समिधान 21 सदी में बदलते समय की हर चुनोती से निपटने के लिए हमारा मारदर्शन करता है नई पीड़ी के साथ उसका जुड़ाव बढ़े ये दाईत्वा हम सभी पर हैं आने वाले समय में समिधान 75 वर्ष की और तेजगर्दिस आगे बढ़ रहा है उसी प्रकार से आजाद भारत की 75 वर्ष का होना वाला है ऐसे में व्यवस्ताओं को समय के अनूकूल बनाने के लिए बड़े कदम उठाने के लिए हमें संकल्पित भाव से काम करना होगा राश के रूप में लिए गए हर संकल्प को सिद्ध करने के लिए विधाई का, कारे पाली का और न्याय पाली का उसको बहतर तालमिल के साथ काम करते रहना है हमारे हर निर्णे का अधार एक ही तराजू से तोलना चाहिए एक ही मानदन होना चाहिए और वो मानदन है राष्ट रहीत राष्ट रहीत यही हमारा तराजू होना चाहिए हमें यह याद रखना है कि जब विचारों में देशित, लोखित उसके बजाएं राजनीती हावी होती है तो उस कांख रुक्षान देश को उठाना पड़ता है जब हर कोई अलग-अलग सोता है तो क्या पनाव होते हैं उसका गवाँ आप दो दिन से जहां विराजमान है वो सरदार सववर डैम भी उसका एक बहुत बड़ा उदान है साध्यों केवडिया प्रवात के दौरान आप सभी ने सरदार सववर डैम की विशालता देखी है बववेता देखी है उसकी शक्ति देखी है लेकिन इस डैम का काम बर्सों तक अटका रहा, फसा रहा शुरूबा था और आजादी के पच्चतर वस जब सामने आये हैं अभी कुछ साल पहले वो पूरा हुआ कैसी कैसी बात हाएं कैसे कैसे लोगों के द्वारा रुकावटें किस प्रकार से सम्विधान का दुरुप्यों करने का प्रयास हुआ और इतना बड़ा प्रोजेक्ट जनहीद का प्रोजेक्ट इतने सालों तक लटका रहा आज इस डेम का लाप गुजरात के साथ ही मद्द प्रदेश, महाराश्टर और राजस्थान के लोगों को भी हो रहा है इस बांद से गुजरात की 10 लाग हेक्टर जमीन को, राजस्थान की 5 लाग हेक्टर जमीन को सिंचाई के सुविधा सिनिश्चित हुई है गुजरात के 9000 से जादा गाउं, राजस्थान और गुजरात के अनेकों छोटे बड़े शहरों को गरेलू पानी की सप्लाई इसी सरदार सरो बांद की वज़े से हो पा रही है और जब पानी की बात आती है तो मुझे प्रसंग भी आ जाया जाता है जब दर्वदा का पानी अनेक विवादों में रहा, अनेक संकटों से गुजरे, आखिर कर कुछ रास्ते निकले लेकिन जब राजस्थान को पानी पहुँचाया तो बैरोसी जी सेखावत और जस्वन सिंग जी दोनों गांदी नगर स्पेशली मिलने आए मैंने पुछा क्या काम है बोले आकर के बताएंगे वाई? और मुझे उतना उन्होंने अभिनन दन दिये, इतने आशिरवाद दिये, इतनी बना का इतना प्यार, इतनी भावना क्या है अरे बोले भाई, इतियास गवाँ है कि पानी के बुंद के लिए भी युद्ध हुए हैं, लराईया हुई हैं, दो-दो परिवारों के बीच बटवारा हो गया है बिना कोई संगर्ष, बिना कोई जगड़े, गुजरात से नर्वदा का पानी राजस्तान पहुँच गया राजस्तान की सूखी धर्ती को अपने पानी पहुँचाया यह हमारे लिए तने गर्व और अनन्द का विशह हैं, और इसलिए हम तुम्हें मिलने आए हैं अब देखियें, यह काम अगर पहले हुआ होता, इसी बांच से जो बिजिनी पैदा हो रही है, उसका अधिकाउंस लाब मद्द प्रदेश और महराष्ट को हो रहा है साथियों, यह सब बरसों पहले भी हो सकता था लोग कल्याण की सोच के साथ, विकास को सर्वोच्च प्राफिक्ता की अपरोच के साथ, इलाब पहले भी मिल सकते थे लेकिन बरसों तक, जनता इन से बंचित रही और आप देखिये, जिन लोगों ने ऐसा किया, उन्हें कोई पस्चाता आप नहीं है इतना बड़ा राष्टिय नुक्सान हुआ, बांत की लागत कहां से कहां पहुँच गई लेकिन जो इसके जिम्मेदार थे, उनके चहरे पर कोई शिकन नहीं है हमें देश को इस प्रबृत्ती से बाहर निकालना है साथियों, सरदार प्रटेल की इतनी विशाल प्रतिमा के सामने जाकर दर्शन करके आप लोगों ने भी नई उर्जा मैसुस की होगी आपको भी एक नई प्रेणा मिली होगी दुनिया की सबसे उची प्रतिमा स्टेची ओफ इनिटी यह हर भारतिय का गवरो बढ़ाती है और जब सरदार प्रटेल स्टेची बना है वो जनसंग की मेंबर नहीं थे, भाज़पा के मेंबर नहीं थे कोई राजनितिक छूता चूआ चूआ चूत नहीं जैसे सदन में एक भाव की आवश्रक्ता होती है वैसे देश में भी एक भाव की आवश्रक्ता होती है यह सरदार साप का समारक उस बात का जीता जाकता सबूत है कि जहाँ कोई राजनितिक छुआ छूत नहीं है देश से बड़ा कुछ नहीं होता देश के गवरों से बड़ा कुछ नहीं होता आप कल पना कर सकते हैं 2018 में स्टेज अब इनुरिटी के लोकावर्पन के बाद करीब करीब 46 लाग लोग 46 लेट यहां इस सरदार साब स्टेज यू को अपना नमन करने के लिए आए है कोरोना की वज़े से साथ महिनों तक स्टेज यू दरसन बंद नहीं होते तो यह आखड़ा और ज़्यादा होता मान दर्वदा के आशिरवात से स्टेज यू यू यह पूरा केवडिया शहर भारत के भव्यतम शहरों में सामिल होने के लिए तेजी से खड़ा हो रहा है सिर्फ कुछी वर्षों में और अब यह गवणर सिमान आचारी जिनने बड़े विस्तार से इसका बढ़नन किया है कुछी वर्षों में इस स्थान का गया कल्प हो गया है जब विकास को सरवोपरी रखकर करतव यभार को सरवोपरी रखकर काम होता है तो परणाम भी मिलते हैं आपने देखा होगा इन दो दिन दरमयान आपको कई गाइड से मिलना हुआ होगा कई व्यवस्ता में जुड़े हुए लोगों से मिलना ये सारे नवजवान बेटे बेटियां इसी इलाके की हैं आदिवासी परिवारों की बेच्चिया है और आपको जब बताती होगी बहुत एक्जेटने सब्दों का उप्योग करती है आपने देखा होगा ये ताकत हमारे देश में पड़ी है हमारे गाहों के अंदर भी ये ताकत पड़ी है सिरफ थोड़ी राख हटाने की जरुद है वो एकदम से प्रद्वलित हो जाती है आपने देखा होगा दोस्तों विकास के इनकारियों ने यहां के आदिवासी भाई बहनों को भी एक नया आत्म विश्वात दिया है सात्यों हर नागरिक का आत्म सम्मान हो आत्म विश्वात बड़े ये सम्रिधान की भी अपेच्छा है हमारा गए ये निरंतर प्रयास है ये तभी संबभ है जब हम सभी अपने कर्तवियों को अपने अधिकारों का स्रोत मानेंगे अपने कर्तवियों को सरवोच्य प्राथमित्ता देंगे कर्तवियों पर सम्मिधान पर सबसे ज़्यादा बल दिया गया है लेकिन पहले के दोर में उसे ही भुला दिया गया चहाए सामान नागरिक हो, करमचारी हो, जन्प्रतेजी हो न्याईक व्यवस्ता से जुड़े लोग हो हर वेक्ति, हर संस्थान के लिए कर्टग्यों का पानन बहुत प्रात्मिकता है, बहुत जरूरी है सम्मिधान में तो हर नागरिक के लिए ये कर्तव ये लिखी तुट में भी है और अभी हमारे स्पीकर आदर्णिय बिर्लाजी ने कर्तवों के विशे में विस्तार्थ हमारे सामने विशे भी लखा Friends, our Constitution has many special features but one very special feature is the importance given to duties Mahatma Gandhi himself was very keen about this he saw a close link between rights and duties he felt that once we perform our duties rights will be safeguarded Saathiyon, am हमारे प्रयाक्स ये होने चाहिए कि सम्विधान के प्रती सामाने नागरिक की समझ और ज्यादा व्यापक हो इसके लिए सम्विधान को जानना समझना भी बहुत जरूरी है आजकल हम सब लोग सुनते हैं KYC ये बहुत common सब्द हैं हर कोई जानता है KYC का मतलब है Know Your Customer ये डुजिटल सुरक्षा का एक बड़ा एहन पहलू बना हुआ है उसी तरह KYC एक नए रूप में KYC याने Know Your Constitution हमारे सम्विधान सुरक्षा वचकवच को भी मजबूत कर सकता है इसलिए मैं सम्विधान के प्रती जागरूपता के लिए निरंतर अभ्यान चलाते रहना ये देश की आने वाली पीडियों के लिए आवशन बानता हूं विशेशकर, स्कूलों में, कॉलेजों में हमारी नई पीडियों को इससे बहुत करीब से परिचे करना हो चोंगा I would urge you all to take initiative that make aspects of our constitution more popular among our youth that too through innovative methods साथियों हमारे हाँ, बड़ी समस्या ये भी रही है कि समयधानिक और कानूनी भाषा उस व्यक्ति को समझने में मुश्किल होती है जिसके लिए जो कानून बना है मुश्किल शब्द, लंबी-लंबी लाइने बड़े-बड़े paragraph, close, close, close यानि जाने अंजाने एक मुश्किल जाल बन जाता है हमारे कानूनों की भाषा इतनी आसान होनी चाहिए कि सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी उसको समझ सके हम भारत के लोगों ने इस समिदान खुद को दिया है इसलिए इसके तहर दिये गए हर फैसले हर कानून से सामान्य नागरिक सीधा connect महसूस करे यह सुनिशित करना होगा इसमें आप जैसे पिठासिन अधिकारियों की बहुत बड़ी मदद मिल सकती है इसी तरह समय के साथ जो कानून अपना महत्वक खो चुके हैं उनको हटाने की प्रक्रिया भी आसान होनी चाहिए अभी हमारे मान्य हरीववजी ने उसके बिशे में अच्छे उदाहान दिया हमारे सामने ऐसे कानून जीवन आसान बनाने के बजाएं बाधाएं ज्यादा बनाते हैं बीते सालों में ऐसे सेंकडो कानून हटाए जा चुके हैं लेकिन क्या हम ऐसी व्यवस्ता नहीं बना सकते जिससे पुराने कानूनों में सम्मिधान की तरह ही पुराने कानूनों को रिपील करने की प्रक्या स्वत्र चलती रहे अभी कुछ कानूनों में संसेट क्लॉज की ववस्ता शुरू की गई है अब Appropriation Acts और कुछ और दूसरे कानूनों में भी इसका दाइरा बढ़ाने पर विचार चल रहा है मेरा सुजाव है कि राज की विधान सभाओं में भी इस प्रकार की व्यवस्ता सोची जा सकती है तक कि पुराने अनुप्योगी कानूनों को स्टेचूट बुक से हटाने के लिए प्रोसीजर रिक्वार्मेंट्स में बचा जा सके इस प्रकार की व्यवस्ता से कानूनी कन्फुजन बहुत कम होगा और सामान्य नागरिकों को भी आसानी होगी साथियों एक और विशह है और वो भी उतनाई महत्वपुन है वो चुनावों का बन नेशन बन इलेक्षन सिर्फ एक चर्चा का विशह नहीं है बलकि ये बारत की जरूरत है हर कुछ महिने में बारत में कहीं न कहीं बड़े चुनाव हो रहे होते इसे विकास के कारियों पर जो प्रभाव पड़ता है उसे आप सब भली भाती जानते हैं ऐसे में वन नेशन वन इलेक्षन पर गहन अध्यन और मंतन आवशक है और इसमें पिठासी नदिकारी काफी मारदर्शं कर सकते हैं गाइड कर सकते हैं लीड कर सकते हैं इसके साथ ही लोकसभा हो विदान सबा हो या पंचाय चुना हो इनके लिए एक ही वाटर लिस्ट काम में आएं इसके लिए हमें सबसे पहले रास्ता बनाना होगा आज हरेक के लिए अलग-अलग water list है हम क्यों खर्चा कर रहे हैं समय क्यों बरबाद कर रहे हैं अब हरेक के लिए 18 साल से उपर ताइव है पहले तो उमर में फर्क था इसलिए थोड़ा बोर रहा आपको जरूत नहीं है, साथ योड डिजिटाइजेशन को लेकर संसद में और कुछ विदान सवों में कुछ कोशी से हुई है, लेकिन अब पूर्ण डिजिटली करने का समय आ चुका है